नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SHIKSHA CLASSES में। आज ETHICS का फिफ्थ लेक्चर है, जिसमें हम बात करेंगे आचरण के ऊपर, कंडक्ट। ठीक है, लेकिन कंडक्ट पर जाने से पहले हम देख लेते हैं कि कृत्य क्या होता है, आपका एक्शन क्या होता है, एक्ट किसे कहते हैं। देखिए, किसी भी बिल्कुल बेसिस से लेते हैं, किसी भी एक्शन के पीछे, करने के पीछे कुछ ना कुछ स्टिमुली होती है, उसके पीछे एक उत्प्रेरणा होती है, ठीक है, जिसको हम करते हैं। हमने किसी भी चीज को मान के चलो देखा, उसके बाद हमारे मन में कोई प्रतिक्रिया आती है ना, उसके बाद हमारे मन में कोई भावना उठेगी, फीलिंग उठेगी। फिर क्या है, भावना मतलब हमें अच्छा लगा, बुरा लगा, जो भी है, उसके बाद हम उसके बारे में सोचना शुरू करते हैं। फिर उसके बाद हम कोई कार्य करते हैं उसके हिसाब से, कोई एक्शन करेंगे। तो सबसे पहले किसी भी एक्शन के लिए क्या जरूरी है, स्टिमुली जरूरी है, उत्प्रेरणा जरूरी है। उसके बाद हमारा रेस्पॉन्स होगा। रेस्पॉन्स हमारा तीन तरीके से होता है। पहला, हमारे मन में भावनाएं आई, वो चीज़ अच्छी है बुरी है। दूसरा, हमने उसके बारे में फिर सोचना शुरू किया। और तीसरा होता है कि हमने उसके हिसाब से कोई फिर एक्शन किया। तो देखिए, जब तक भावना है, जब तक विचार है, वो आपका एक्शन नहीं हो सकता। एक्शन होगा जब आपने अपने विचार और भावना की अभिव्यक्ति कर दी। मान के चलो कोई जा रहा है, आपने उसको देख के कुछ बोल दिया, मन में विचार था, मन में फीलिंग्स आई, अच्छा लगा या बुरा लगा, या आपने उसके बारे में क्या सोचा, वो तब तक एक्शन नहीं माना जाएगा जब तक आप कुछ बोल नहीं देते या उसको देख के कुछ हरकत नहीं कर देते, तब तक उसको एक्शन नहीं माना जाएगा। तो ये तो हो गई एक्शन की बात। अब आपका एक्शन जो कृत्य है, जो एक्ट है, वो तीन तरीके का होता है। सबसे पहला आपका कृत्य मॉरल हो सकता है, नैतिक हो सकता है। जैसे कि मान के चलो कोई आप जा रहे हैं रास्ते में और कोई भूखा प्यासा व्यक्ति बैठा हुआ है, आपने अपना पानी और खाना उसको दे दिया, तो ये कहीं ना कहीं आपने नैतिकता का काम किया, तो कृत्य आपका कैसा हो गया, नैतिक। दूसरा होता है अनैतिक कृत्य। वहीं आपने वो इंसान जो बैठा हुआ है उसको दिखाकर अपना खाना और पानी फैला दिया या फेंक दिया, उसको नहीं दिया, तो ये कहीं ना कहीं अनैतिकता है, इमोरलिटी है ये। तीसरा होता है ना तो नैतिक ना अनैतिक, ऐसे कृत्यों को हम बोलते हैं नीति शून्य या निर्नैतिक कृत्य, नॉन मॉरल कृत्य। ठीक है, जैसे आपने अपनी ही बोतल से पानी पी लिया, आपने बाथरूम में अपने कपड़े धोए, ये सारे हो गए नीति शून्य कर्म। देखिए, हमने ये तो जान लिया कि कौन सा कृत्य मॉरल होगा, इमोरल होगा या नॉन मॉरल होगा। अब देखिए ऐसे कौन से कृत्य होते हैं जिनकी हमें सजा दी जाती है, जो गलत होते हैं समाज के हिसाब से। देखिए सबसे पहले अगर आपने कोई एक्शन किया है और उसके पीछे आपकी इंटेंशन नहीं है, आपसे मान के चलो कोई कृत्य ऐसे ही हो गया लेकिन उसके पीछे आपकी कोई इंटेंशन नहीं होगी, तो उस केस में आपको जो पनिशमेंट है, आपको जो सजा है वो मामूली स्तर की मिलेगी। लेकिन अगर आपने कोई एक्शन किया, आपने कोई कृत्य किया और उसके पीछे आपका इंटेंशन भी ठोस था, उसके पीछे आपकी मंशा भी थी करने की, तो उसमें आपको पूरा पूरा पनिशमेंट मिलेगा। लेकिन अगर तीसरे केस में हम देखें कि आपकी इंटेंशन तो है, आपकी इंटेंशन तो है, लेकिन आपने कोई कृत्य नहीं किया है, आपने कोई एक्ट नहीं किया है, तो उस मामले में आपको कोई भी पनिशमेंट नहीं मिलेगा। जैसे उदाहरण के तौर पर लेते हैं, आप जैसे मान के चलो आप ट्रक चला रहे हैं, ठीक है, और आपके सामने अचानक से कुछ आ गया और आप पूरे होशो हवास में हैं, अचानक से कोई इंसान आ गया और आपका आपसे एक्सीडेंट हो गया, ठीक है। अब क्या है कि आपका इंटेंशन नहीं थी, वो अचानक से आपके सामने आया, तो इसमें आपको सजा नहीं मिलेगी, मतलब मामूली सी थोड़ी बहुत सजा मिलेगी मान के चलो। लेकिन मान के चलो आपका कोई दुश्मन है और आपने जानबूझकर उस पर ट्रक चला दिया, चढ़ा दिया, तो उसमें आपका क्या है कि इंटेंशन भी था, आप उससे बहुत ज़्यादा गुस्से गुस्से थे मान के चलो, और आप उसको मार देना चाहते थे, तो इसमें आपकी इंटेंशन जुड़ गई। देखो कृत्य एक ही है, हुआ मर्डर है आपसे, लेकिन वहां पे किस चीज़ का फर्क है, इंटेंशन का फर्क है। पहले वाले में आपकी इंटेंशन नहीं है, गलती से हो गया, तो इसमें मामूली सजा है आपकी, आपके लिए। लेकिन आप उसके दुश्मन हैं और आपने जानबूझ के आपने मौका देखा और उसके ऊपर ट्रक चढ़ा दिया, तो इसमें आपको बड़ी सजा मिलेगी, लंबी सजा मिलेगी, ठीक है, अगर ये चीज़ वहां पे कोर्ट में प्रूव हो जाती है तो। दूसरी बात, तीसरी बात, आपके मन में इंटेंशन तो है, आप अपना जो पड़ोसी है मान के चलो उससे गुस्सा बैठे हुए हो, उसको अगर मौका मिले तो मार दोगे आप, इस तरीके से वो हो कि उसकी जान तक ले सकते हो, इतना ज़्यादा गुस्सा है आपके मन में उसके लिए, आप बस सोचते हो लेकिन आपने ऐसा किया नहीं, तो उसके लिए कोई भी दंड नहीं मिलेगा। तो ये हो गया इंटेंशन, मंशा किसी भी एक्ट के पीछे प्रमुख रूप से बड़ा काम करती है ये साबित करने में कि आप दोषी हैं या नहीं हैं। अब देखिए ऐसी कौन-कौन सी वस्तुएं हैं या चीजें हैं जिनका द्वारा किया गया कोई भी एक्ट नीति शून्य माना जाता है। देखिए सबसे पहले पेड़ पौधे, सजीव माना जाता है इनको, सजीव होते हैं इवन। उनके द्वारा किया गया, मान के चलो लोग, इंसान कहीं से जा रहा है कोई और ऊपर से पेड़ गिर जाए और उसकी इंसान की मृत्यु हो जाए, तो इसमें पेड़ को सजा नहीं दी जा सकती। तो पेड़ पौधों का द्वारा किया गया कोई भी कृत्य कैसा होगा? नीति शून्य होगा, नॉन मॉरल होगा, मतलब कि वो ना तो नैतिक है या ना अनैतिक है। पशु पक्षियों के द्वारा किया गया, आप जंगल में घूमने गए, शेर ने आप पे हमला कर दिया और आपकी जान ले ली थी, इसमें सजा, शेर को कोई सजा नहीं दी जा सकती। ठीक है। मशीन या रोबोट के द्वारा किया गया कोई भी कार्य स्वयं के द्वारा, ठीक है, मान के चलो ट्रक चालक ने जो भी एग्जाम्पल दिया था चलाया, उसमें इंसान को सजा मिलती है ना, ट्रक को थोड़ी मिलती है कि आज से इसको बंद कर देते हैं ट्रक को, ये चलेगा ही नहीं। ठीक। तीसरा होता है मनुष्य के कुछ एक्शंस। अब मनुष्य के कौन से एक्शंस होते हैं जिनको हम नीति शून्य कैटेगरी में गिनते हैं, जिनको हम नॉन मॉरल मानते हैं? देखिए, मानव के द्वारा किए गए कृत्य दो तरीके के होते हैं। ठीक है, एक तो उस मानव के द्वारा जो समाज में रहता है, जिसको समाज के रूल रेगुलेशन सभी चीजें पता हैं। दूसरे जो समाज से बहुत दूर रहता है, जैसे कि एक फिल्म देखी थी आपने मोगली। तो समाज से दूर रहने वाला जो व्यक्ति है, जैसे मोगली है, वो मतलब पहले जंगल में रहता था, अभी समाज का हिस्सा है, और अगर उससे कोई कृत्य हो जाता है तो उसके कर्म को नीति शून्य कर्म माना जाएगा। लेकिन वहीं पे समाज में रहने वाले भी व्यक्ति भी दो तरीके के होते हैं। देखिए, एक तो होते हैं सामान्य मानव, समझ रहे हो, मतलब कॉमन मैन, जनरल आदमी, जैसे उसके द्वारा किया गया कोई भी कृत्य होता है। दूसरे होते हैं मानसिक रूप से विक्षिप्त, ठीक है, मानसिक रूप से जिनको अस्वस्थ बोलते हैं, पागल, थोड़ा सा मंदबुद्धि। और दूसरे होते हैं बच्चा जो कि सात साल से कम है। तो ऐसे इंसान, एक तो मानसिक रूप से अस्वस्थ और दूसरा बच्चा जो कि सात साल से कम उम्र का है, दोनों के कर्म को नीति शून्य माना गया है। वो ना तो नैतिकता की श्रेणी में आते हैं, ना वो अनैतिकता की श्रेणी में आते हैं। ऐसे लोगों, ऐसे कर्म नॉन मॉरल होते हैं। जैसे मान के चलो अगर छोटा बच्चा, सात साल से छोटा बच्चा कोई उसको गल मर्डर कर देता है, मान के चलो उसको पता है मैं मर्डर कर रहा हूँ, फिल्म देखी उसने, मम्मी सो रही है और मान के चलो फिल्म में देख के ऐसी उसने चाकू चला दिया, अनजान मतलब जानता क्या है बच्चा कि क्या होता है मर्डर, कहने का मतलब ये है। ठीक है, तो उसके कर्म को हम नीति शून्य मानेंगे। ऐसे कई केस हुए हैं बहुत सारे कि दो भाई खेल रहे थे और बड़ा भाई छह साल का था, छोटा भाई दो साल का। मम्मी पापा बाहर चले गए उनके और बड़े भाई ने छोटे भाई को ऐसे खेल खेल में मतलब मान के चलो नहा रहे थे वो, और उसको डुबो दिया, उसको लगा वो छिपा रहा है ऐसे तरीके से, तो उनके कर्मों को हम नीति शून्य कर्म मानते हैं।
दूसरा हम कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें तो दूसरा था सामान्य मानव, कॉमन मैन, जैसे हम सभी हैं, ठीक है। तो ऐसे व्यक्तियों के भी कृत्य दो तरीके के कृत्य होंगे, ठीक है, दो तरीके के कृत्य होंगे कॉमन मैन के। एक तो होता है आपका वॉलेंट्री, एक होता है इनवॉलेंट्री, मतलब कि एक ऐच्छिक कृत्य और दूसरा होता है अनैच्छिक कृत्य। पहले बात कर लेते हैं अनैच्छिक कृत्य, जो इनवॉलेंट्री, जिन पे इंसान का कोई नियंत्रण नहीं है। उसमें आता है आपका छींकना, खांसना, कांपना, बेहोशी, नशा। ये इन इन सब की अवस्था में किया गया कोई भी कृत्य। मान के चलो आप बाइक पे जा रहे हैं, आपका भाई या कोई या आप बाइक चला रहे हो, अचानक से आपको छींक आ गई और बाइक दूसरे इंसान में जा गई, तो इसमें आपका कोई वो नहीं था। छींक एक इनवॉलेंट्री एक्शन है, ठीक है। नशे की हालत में इनवॉलेंट्री एक्शन माना गया है, नशे की हालत में किया गया कोई भी गुनाह उसको इनवॉलेंट्री माना जाता है, ठीक है। तो उस पर भी कोई सजा नहीं मिलती, ये भी सजा की श्रेणी से बाहर है, इन पे इंसान का कोई वश नहीं है, ठीक है। एक होता है इसी श्रेणी में इनवॉलेंट्री में भी आपका रिफ्लेक्सिव एक्शन, ठीक है, जिनको बोलते हैं प्रतिक्षेप क्रियाएं, जैसे नींद में चलना, नींद में चलना एक रिफ्लेक्सिव एक्शन है। उसमें अगर आपसे कोई एक्ट होता है, मान के चलो आप बॉर्डर पार कर गए या किसी दूसरे के घर में चले गए और आप नींद में हैं, ये बात प्रूव हो जाती है तो आपको कोई सजा नहीं मिलेगी, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन कॉमन आदमी जाता है तो उसको चोर कह के सजा मिल सकती है, लेकिन नींद में चल के अगर दूसरे के घर में आप पहुँच गए तो आपको उसमें कोई सजा नहीं मिलेगी, ठीक है। ऐसे कृत्य ये जो है इनवॉलेंट्री और रिफ्लेक्सिव एक्शन है, ये अनिवार्यतः निर्नैतिक कृत्य है। इनको ना तो नैतिकता की श्रेणी में रखा जाता है ना अनैतिकता की श्रेणी में। अब आते हैं आपके कुछ ऐच्छिक कृत्य। ऐच्छिक कृत्य वॉलेंट्री एक्शंस, इनके पीछे जो सबसे स्ट्रॉन्ग पावर जो काम करती है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे डिटेल में, वो होती है फ्रीडम ऑफ विल, संकल्प की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ विल. तो देखिए ये आपके कृत्य के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है, फ्रीडम ऑफ विल का होना, ठीक है, संकल्प की स्वतंत्रता का होना। संकल्प की स्वतंत्रता में तीन चीजों को समाहित किया गया है। सबसे पहले किसी भी व्यक्ति का शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य ठीक होना बहुत जरूरी है। अगर वो शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है तो उसके पास मान के चलेंगे संकल्प की स्वतंत्रता नहीं है, फ्रीडम ऑफ विल नहीं है, कि वो अपनी इच्छा के अनुसार कार्य नहीं कर सकता। दूसरा है आपका विकल्पों की उपलब्धता, आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ हैं, लेकिन आपके पास कोई विकल्प नहीं है कुछ करने के लिए, आपको ऐसा एक्ट करना ही था, तो आपके पास कहीं ना कहीं विकल्प की उपलब्धता नहीं है। लेकिन अगर आपके पास विकल्पों की उपलब्धता है और शारीरिक और मानसिक रूप से भी आप स्वस्थ हैं, प्लस एक और चीज आती है इसमें, चयन की स्वतंत्रता, विकल्पों में से चयन करने की स्वतंत्रता भी आपके पास है, तब जाके आपका कर्म को संकल्प की स्वतंत्रता प्राप्त होगी, तब जाके आपके कर्म को संकल्प की स्वतंत्रता प्राप्त होगी, फ्रीडम ऑफ विल प्राप्त होगी। ठीक है, जैसे मान के चलो आप बस ड्राइवर हैं और सवारियों से भरी हुई बस है, आप रोड पे लेके जा रहे हैं, सामने से कुछ छोटी गाड़ी आपके सामने आ गई, उसमें तीन चार लोग बैठे हुए हैं और जा रहे हैं। गलती से क्या है कि आपका ब्रेक फेल हो गया है, अब अब आपका ब्रेक फेल हो गया है। अब आपके पास दो रास्ते हैं। सबसे पहले अब इसमें हम संकल्प की स्वतंत्रता देखते हैं। आप शारीरिक रूप से ब्रेक लगाने के लिए, मतलब गाड़ी को रोकने के लिए शारीरिक और मानसिक रूप से पूरी तरीके से स्वस्थ हैं, ठीक है। दूसरा है आपके पास विकल्पों की उपलब्धता भी है। कैसे? या तो जो सामने गाड़ी जा रही है आप उसमें सीधा जाके ठोक दें गाड़ी को अपनी को। दूसरा है आप गाड़ी को मेन रोड से उतार के जो बगल में खड्डा है उसमें घुसा दें, उस पर तेजी से चलती हुई गाड़ी को उसमें लपटा दें। तीसरा है आपके पास चयन की स्वतंत्रता है कि नहीं। अब यहाँ पे देखिए आपके पास चयन की स्वतंत्रता है? जी नहीं। क्यों? क्योंकि आपकी बस में जितनी भी सवारियां बैठी हुई हैं उनकी कहीं ना कहीं सुरक्षा की जिम्मेदारी आपकी है, आप ड्राइवर हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है? आपके पास यहाँ पर चयन की स्वतंत्रता नहीं है। कहने का मतलब आप ऐसे ही जो बगल में खाई है, जो बगल में गड्ढा है, उसमें बस को नहीं ले जा सकते। तो आपको क्या करना होगा? सीधा बस को आगे जो लोग बैठे हुए हैं, छोटी गाड़ी जा रही है, उसको ठोकना ही होगा, क्योंकि ब्रेक आप लगा नहीं सकते। तो यहाँ पे आपके पास संकल्प की स्वतंत्रता नहीं थी, इसीलिए आपके द्वारा किए गए उस एक्ट को नैतिक और अनैतिक की श्रेणी में नहीं तोला जाएगा, जब तक कि ये तीनों जो चीजें हैं, शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य, विकल्पों की उपलब्धता और उनको चयन करने की स्वतंत्रता नहीं होगी, तब तक किसी भी कृत्य को नैतिक या अनैतिक की श्रेणी में नहीं तोला जाएगा। उसी तरीके से हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। मान के चलो आपकी आपके पड़ोसी से लड़ाई हो गई, ठीक है। अब क्या है कि आप भी लड़ने में सक्षम हैं, शारीरिक और मानसिक रूप से आप ठीक हैं, और सामने वाला लड़ रहा है तो आप भी लड़ाई करने में, लड़ाई दो तरीके से, एक तो गाली गलौज चल रही है, दूसरा आप हाथापाई पे उतर आई है लड़ाई।
आपके पास भी विकल्पों की उपलब्धता है, या तो आप पिटते रहें या उनको पीटें या समझा बुझा के उनको शांत करें, और शांत करने की आप पूरी कोशिश कर चुके हैं तो लड़ाई आपको करनी ही पड़ेगी। वो आपको पीट रहा है और आपको भी पीटना पड़ेगा। तो दो विकल्प हैं, इसमें क्या चुनेंगे आप? या तो उनसे पिटते रहिए या बराबर जितना वो लड़ाई कर रहे हैं उनका सामना कीजिए डट के, दो मुक्के वो मारे हैं, दो मुक्के आप मारिए, ठीक है। अब क्या है कि लड़ाई में थोड़ी देर हो गई और ऐसा कुछ हो गया है कि वो अपने घर से कुछ हथियार लेके चाकू या मान के चलो कुछ बंदूक लिया है और आपके पिताजी की कनपट्टी पर उन्होंने लगा दी है। आप थोड़ी दूरी पे हैं और आपके पास भी एक बंदूक पड़ी हुई है। अब क्या आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे? आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ हैं? बिल्कुल है। आपके पास विकल्प भी है कि वो मान के चलो उसने बंदूक एकदम से रख दी और वो मार ही देगा, आपको लग रहा है कि वो छोड़ने वाला नहीं है, वो आपके पिताजी पे गोली चला ही देगा। आपके पास विकल्प भी हैं, या तो आप अपने पिताजी को मरने दें, दूसरा या आप बंदूक उठा के उसको मार दें। अब चॉइस आपकी है। तीसरा है चयन की स्वतंत्रता। अब क्या यहाँ पे आपके पास चयन करने की स्वतंत्रता है ऐसी परिस्थिति में? ऐसी परिस्थिति में आप चयनात्मक नहीं हो सकते। क्यों? आपके पिताजी हैं और आपके अपने पिताजी को बचाना ही पड़ेगा। अगर इन नियमों से अगर कोई इंसान हटता है तो वो कहीं ना कहीं गलत बात करता है। आपके पास वो फिर मतलब उसके बारे में बात करना थोड़ा अलग तरीके से हो जाएगा कहीं ना कहीं। तो आपके पास चयन का दूसरा कोई विकल्प भी उपलब्ध नहीं है। आपको अपने पिताजी को बचाना है और कोई दूसरा विकल्प है ही नहीं आपके पास। समझ रहे हैं ना कि आप अपने पिताजी को किसी और तरीके से नहीं बचा सकते सिवाय इसके कि आपके पास में जो बंदूक पड़ी हुई है आप उठाएँ और सीधा गोली मार दें उसमें पड़ोसी में। तो ऐसे में आप क्या करेंगे? उठाएँगे और सीधा गोली मार देंगे अपने पड़ोसी में और आपके पिताजी की जान बचे। तो ऐसे कृत्य को समाज नैतिक और अनैतिक नहीं मानेगा और ना ही नैतिक मानेगा। क्या कहेगा कि आपके पास चयन की स्वतंत्रता नहीं थी। मानते हैं ना, चयन आप कर ही नहीं सकते थे, आपको पिताजी को बचाना था और कि कोई और दूसरा तरीका था ही, था ही नहीं उपलब्ध आपके पास कि आप अपने पिताजी को बचा सकें। तो यही है संकल्प की स्वतंत्रता, ठीक है। अब होता क्या है कि फ्रीडम ऑफ will, इसके विरोध में एक विचार है, एक विचारधारा है जो इसके विरोध में हमेशा खड़ी होती है, वो है नियतिवादी। नियतिवाद, नियतिवादी कौन? जो ईश्वर को मानते हैं बहुत ज्यादा, जो हर बात में कहते हैं कि ईश्वर की लीला है। मतलब कि वो मानते हैं कि कोई भी जो कर्म होता है, जो कृत्य होता है, वो सब पहले से ही लिखा हुआ है और वो सब भाग्य में लिखा होता है, ऐसा सब कुछ। तो ये कहलाता है आपका संकल्प की सॉरी, तो ऐसे लोग होते हैं नियतिवादी। तो नियतिवादी जो लोग होते हैं ये सब कुछ ईश्वर की लीला मानते हैं, ये संकल्प की स्वतंत्रता को हमेशा विरोध करते हैं। ये कहते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है ईश्वर की मर्जी से हो रहा है, उसमें इंसान का कोई हाथ नहीं है। लेकिन अगर आप मानिए नियतिवादी को ही आप मान के चलें, ऐसे तो फिर किसी को दंड ही नहीं दिया जा सकता ना। ऐसे किसी भी कर्म को फिर हम नैतिक या अनैतिक की श्रेणी में कैसे तोल सकते हैं? किसी ने मर्डर कर दिया, ऐसे तो रेप होते हैं जैसे इंडिया में, उनको भी हम ये कह सकते हैं फिर तो कि अरे नहीं ये तो ईश्वर की मर्जी थी। तो कहीं ना कहीं नियतिवादी अपना जो
पक्ष रखते हैं वो कहीं ना कहीं इस मामले में आके गलत ठहरता है।
क्यों? क्योंकि ईश्वर को न मानने वाले कहते हैं कि जब ईश्वर आप मानते हो कि ईश्वर सर्वशक्तिमान है, जो ईश्वरवादी होते हैं, जो नियतिवादी होते हैं, उनसे प्रश्न किया जाता है कि जब आप जानते हैं कि ईश्वर सर्वशक्तिमान है और ईश्वर सब कुछ कर सकता है और सब जानता है, तो ईश्वर क्यों नहीं रोकता उन गलत कृत्यों को होने से? जो गलत काम इस दुनिया में होते हैं, बलात्कार होता है, डकैती होती है, मर्डर होता है, ठीक है, गरीबों का शोषण होता है, तो उन सारे गलत कार्यों को ईश्वर क्यों नहीं रोकता? नियतिवादियों पे ये सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे संकल्प की स्वतंत्रता के बारे में अगर बात करें तो न्यायिक प्रणाली में संकल्प की स्वतंत्रता को सर्वाधिक महत्व दिया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं तो इसमें आता है आपके जो वॉलेंट्री एक्शंस थे, ऐच्छिक कृत्य थे, वो भी देखिए दो तरीके से होते हैं। आपने एक तो सचेतन मन के हिसाब से किया, आप पूरे होशो हवास में हैं उस समय किया। एक होता है दूसरा कि आपको किसी कृत्य को करने की आदत हो जाती है और आपको पता ही नहीं रहता कि आपने ऐसा कर दिया है। आप एक तो होता है पूरा सोच विचार के करना, एक आपको आदत हो गई है। सचेतन कृत्य भी आपके दो तरीके के होंगे, सॉरी तीन, वही हम अपने हिसाब से बांट सकते हैं, नैतिक, अनैतिक और निर्नैतिक। वही जो पहले वाला जो बताया था, किसी प्यासे को पानी पिला देना, किसी प्यासे को पानी ना पिला के उसको दिखा के फैला देना, अनैतिक, और निर्नैतिक अपनी बोतल से पानी पी लेना। अब कुछ होती है आदतन कृत्य, आदतन ऐच्छिक कृत्य, मतलब इंसान को इनकी आदत पड़ जाती है। वो भी तीन कैटेगरी के होते हैं। जैसे बहुत से लोगों को आदत होती है कि पशु कहीं पे भी दिख जाए तो उनको रोटी खिला देना, चारा डाल देना उनके लिए, ठीक है। जैसे कुछ जानवरों से प्रेम करते हैं, उनके ऊपर हाथ फिरा देना, फिराना, उनके साथ थोड़ा बैठ के ऐसे ही प्यार से उनको थोड़ा सहलाना, तो ये आदत होती है। ये कहीं ना कहीं नैतिकता है, पशुओं से प्रेम करना अच्छी बात है, तो ये आदत हो जाती है बहुत से लोगों को। कुछ आदतन कृत्यों में होते हैं अनैतिक कृत्य, ठीक है, कुछ आदतन कृत्यों में आपके अनैतिक कृत्य भी होते हैं। जैसे बहुत से लोगों को आदत होती है कि कुत्ता देखा नहीं और वहां पे जो कंकड़ पत्थर पड़े हैं मारना स्टार्ट कर देते हैं उनको।
ठीक है। <clears throat> बिना किसी वजह के झूठ बोलना, तो ये है तो कृत्य ना, लेकिन इन लोगों को आता है और पता ही नहीं चलता उन लोगों की वो झूठ बोल रहे हैं। बात बात में बस झूठ बोलना होता है, उनको आदत पड़ जाती है। और ऐसे ही इसमें फिर आदतन कृत्यों में निर्णयतिक कृत्य भी होते हैं, जैसे सोना आपका, हम्म, बिल्कुल। तो देखिए, जब सचेतन ऐच्छिक कृत्य हैं, कहने को तो कुछ फिलोसफर्स का यहाँ तक कहना है कि इंसान का जो सचेतन मन है ना, तीन तरीके से होते हैं। देखिए, एक तो होता है चेतन मन, जो पूरी तरीके से स्वस्थ है, एकदम पूरे डिसीजन लेने के लिए तैयार है। एक होता है अवचेतन मन, जो कुछ बातें हैं, जो कुछ मूल्य हैं और कुछ जो वैल्यूज़ हैं आपकी, वो सारी की सारी आपकी अवचेतन मन में, आपको पता ही नहीं है कि ये चीज़ें आपके अंदर हैं, ये आदतें आपके अंदर हैं, ये क्षमता आपके अंदर है। ये होता है आपका अवचेतन मन। चेतन मन जिसकी जानकारी आपको है, ठीक है। एक होता है अचेतन, एक होता है चेतन, एक होता है अवचेतन और एक होता है अचेतन, जिसका किसी को कोई ज्ञान ही नहीं है। कौन सी बात है आपके अचेत में चलेगी, मतलब वो आएगी नहीं, अब भूल गए आप उसको पूरी तरीके से, अचेतन। लेकिन अवचेतन मन बड़ा ही खतरनाक होता है। बताते हैं कि मतलब इंसान का जो जितने भी डिसीजन या कुछ भी होते हैं, आपका जो चेतन मन है, आप कोई भी डिसीजन लेते हैं वो किसके हिसाब से लेते हैं? आप चेतन मन के हिसाब से। लेकिन चेतन मन भी आपका किसका गुलाम है? फिलोसफर्स का मानना यह है कि चेतन मन आपके अवचेतन मन का गुलाम है। आपका कोई भी डिसीजन उसी समय की किसी की भी प्रतिक्रिया के हिसाब से नहीं आता अचानक से। वो आपके पुराने जो मूल्य अवचेतन मन में बैठे हुए हैं, जो आपकी क्षमताएं सोचने की, जो आप कुछ करने की जो क्षमता है, वो पहले से जो अवचेतन मन के अंदर जो बैठी हुई है वो उसको कंट्रोल करती है। जैसे मान के चलो किसी भी चीज को देख के वहां पे चार लोग बैठे हुए हैं, अलग-अलग उनके विचार आएंगे, सभी चेतन मन है ना, सभी का मन उस समय चेतन है, लेकिन विचार सबके अलग-अलग बनेंगे। वो कैसे बनेंगे, कैसे, क्यों? क्योंकि हर किसी की जो वैल्यूज हैं वो अलग-अलग हैं, और वैल्यूज कहाँ हैं? अवचेतन मन में, उनको पता ही नहीं है। तो विचारों में डिफरेंट डिफरेंस होगा सभी के में, तो ये अवचेतन मन के कारण होगा। तो आपका चेतन मन भी अवचेतन मन का कहीं ना कहीं गुलाम होता है। कुछ फिलोसफर्स का कहना तो इवन यहाँ तक है कि इंसान को इंसान बनने में या उसका वैल्यू सिस्टम बनने में इंसान की भूमिका केवल एक परसेंट भी नहीं है। समझ रहे हो? मतलब कि इंसान का जो वैल्यू सिस्टम बनता है, जो मनुष्य के जो आदत बनती है, मनुष्य का जो व्यवहार होता है, उसकी जो पर्सनैलिटी बनती है, उसमें उस मनुष्य की भूमिका एक परसेंट भी नहीं होती। देखिए क्यों? साइंस भी ये मानता है उस पे हंड्रेड परसेंट प्रभाव उसके जीन जो उसको मिले हैं और उसकी परिस्थितियां या वातावरण जो वहां का है, उसके हिसाब से उसके वैल्यू सिस्टम, उसकी पर्सनैलिटी डेवलप होती है। तो हमारे हाथ में कुछ भी नहीं होता कि हम अपने आप को किस तरीके से डेवलप कर रहे हैं या अपनी कौन सी आदतें अडॉप्ट कर रहे हैं। ये सारा का सारा खेल आपका जेनेटिक्स और दूसरा वातावरण का होता है।
तो अब हम आज हमने जो पढ़ा उसको जल्दी से ब्रीफ में देख लेते हैं क्या क्या पढ़ा। देखिए, नैतिकता का जो मूल संबंध है वो कृत्यों से है। किसी उत्प्रेरक की उपस्थिति में व्यक्ति की प्रक्रिया केवल भावनात्मक भी हो सकती है, केवल बौद्धिक भी हो सकती है और कृत्य के रूप में भी हो सकती है। मैंने आपको बताया था कि कोई जब तक उत्प्रेरक ना हो तब तक इंसान की कोई प्रक्रिया नहीं होगी, और जब प्रक्रिया होती है तो वो तीन तरीके से होती है, भावनात्मक, बौद्धिक स्तर मतलब भावनाएँ उत्पन्न हुई, दूसरा बौद्धिक सोचना आपने शुरू किया, और तीसरा आपका कृत्य। यदि कोई व्यक्ति कृत्य नहीं करता है तो हम उसे नैतिक, अनैतिक या निर्नैतिक नहीं कहेंगे, केवल भावना और बौद्धिकता के आधार पर। किसी व्यक्ति के मन में किसी प्रकार की भावना का होना या विचार का होना महत्वपूर्ण तो है, किंतु तब तक उसे नैतिक या अनैतिक नहीं बताया जा सकता जब तक कि वह कृत्य पर आधारित ना हो। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम बात करें, किसी के प्रति नफरत होना अनैतिक होने के लिए पर्याप्त नहीं है। व्यक्ति अनैतिक तब होगा जब हिंसा या गाली के माध्यम से उस नफरत की अभिव्यक्ति करेगा। सभी कृत्य नैतिकता की परिधि में शामिल नहीं है। कृत्यों को निम्नलिखित तरीके से हमने बांटा है। कृत्य दो तरीके के हैं, ऐच्छिक और दूसरा अनैच्छिक। ऐच्छिक में भी आपका दो कृत्य हैं, सचेतन और आदतन। इन सब के बारे में हम डिटेल से बात कर चुके हैं। कृत्यों के प्रकार के बारे में अब हम बात करें आगे, इन्हीं को बांट के थोड़ा और डिटेल में। व्यक्ति जो कृत्य संकल्प की स्वतंत्रता के माध्यम से करता है, ऐसे कृत्यों को हम किसमें रखते हैं? ऐच्छिक कृत्यों में रखते हैं। और उन पे क्या होता है? संकल्प की स्वतंत्रता का मतलब मनुष्य का अपना वश है, और जिन पे मनुष्य का अपना वश नहीं है, ऐसे कृत्यों को हम अनैच्छिक कृत्य कहते हैं। जैसे गीत गाना, भोजन करना, पढ़ाई करना, ये सारे के सारे ऐच्छिक हैं। और छींकना, कांपना, बीमारी में गुस्सा आना भी एक आपका अनैच्छिक है। ठीक है, बीमारी में अगर किसी को गुस्सा आता है तो ये आपका अनैच्छिक कृत्य है। उस बच, उसकी, उस पर गुस्सा नहीं करना चाहिए हमें। बीमारी में इंसान दवाइयाँ खा खा के थोड़ा चिड़चिड़ा हो जाता है, तो वो उसका अनैच्छिक कृत्य है, इसमें उसकी कोई इच्छा नहीं है। जहां तक अनैच्छिक कृत्यों का प्रश्न है, वह ना तो नैतिक होते हैं और ना अनैतिक होते हैं, क्योंकि उनके मूल में इरादा या प्रायोजन विद्यमान नहीं होता। ऐसे कृत्यों को नीति शून्य निर्नैतिक कृत्य कहते हैं। ठीक, ऐच्छिक कृत्य दो प्रकार के हैं, हमने बताया था, सचेतन ऐच्छिक कृत्य और आदतन ऐच्छिक कृत्य। सचेतन जो उसी समय सोच समझकर किए जाते हैं, जबकि आदतन जो व्यक्ति बिना तात्कालिक सोच विचार के अपनी आदत के वशीभूत होकर करता है। चूंकि आदत की शुरुआत ऐच्छिक कृत्य से होती है, समझ रहे हैं, चूंकि आदत की शुरुआत ऐच्छिक कृत्य से होती है, इसीलिए नीति शास्त्र में आदतन कृत्यों को भी कभी-कभी ऐच्छिक कृत्यों में शामिल कर लिया जाता है।
ऐच्छिक कृत्य नैतिक हैं या नहीं? यदि वे समाज को लाभ पहुंचाएं आपके ऐच्छिक कृत्य, तो वो नैतिक हैं, और यदि वो समाज को नुकसान पहुंचाएं तो वो कहीं ना कहीं अनैतिक हैं। और यदि उन कृत्यों से समाज को ना फायदा हो और ना नुकसान हो तो वो कौन से कृत्य होते हैं? निर्नैतिक कृत्य। जीएस मिल एक विचारक हैं, उनकी भाषा में कहें तो स्वविषयक कार्य निर्नैतिक होते हैं, मतलब कि अपने से जुड़े हुए जो कार्य हैं, ऐसा मानते हैं जीएस मिल ने कहा, वो सभी निर्नैतिक होते हैं, क्योंकि उनका असर सिर्फ और सिर्फ हम पर पड़ता है, जबकि अन्य विषयक कार्य अदर से रिगार्डेड जो एक्शन होते हैं वो नैतिक और अनैतिकता की श्रेणी में आते हैं। ये किसने कहा है? जे एस मिल ने। जैसे चोरी करना अनैतिक कृत्य है, दूसरों की सहायता करना नैतिक कृत्य है, और अपनी रुचि का कोई भी कार्य करना जिससे समाज को कोई परेशानी ना हो, किसी दूसरे व्यक्ति को कोई प्रॉब्लम ना हो, वो निर्नैतिक है। तो आज हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। हाँ, मैं हम आज हमको आचरण के बारे में भी बात करना था, लेकिन लेक्चर थोड़ा कृत्य को समझाने में लंबा खिंच गया, तो कोई नहीं, आचरण के बारे में हम कल बात कर लेंगे। आज लेकिन हमने कृत्यों को अच्छे से समझा, कौन से कृत्य नैतिक हैं, कौन से अनैतिक हैं और कौन से निर्नैतिक हैं। अब हमें आचरण को समझने में थोड़ी आसानी होगी कि आचरण क्या होता है, किस चीज़ से डिसाइड होता है। तो ठीक।